नमस्कार जी मिरना में मेनू बताने जा रहे हूं करक राशी वालों के लिए कैसा होगा वर्ष 2017 संपूर बविश्यफल करक राशी के लोग शांत, कोमल, एमशीतल, सभाव, पेरक, अधधिक कल्पनाशी, वफादार, भवनात्मक, दयालू, डड़ संकलव वाले होते हैं आईए जाने 2017 में उनके लिए क्या संभाव बनाए हैं करक राशी के जातकों के लिए बर्षारम में शुरुवाती दोर में आपकी धीमी गती से प्रगती करेंगे आपको ऐसा अनुवभ हो सकता है कि अपने किये गए प्रियासों का उचित फल नहीं मिल पा रहा है अप्रेल महात तक नौकडी या वैविसाई में बाधा रह सकती है परंतु वास्तों में यह आपकी परिच्छा का समय है कामकाच के माहौल को खमीतार से लें उच्चा दिकारियों से टाल मेल बना कर चलें किसी भी प्रकार से बाद भीवाद से भचें वसायब से काम लें नौकडी परिवर्तन करने के विचार को टालना होगा यदि आपके अनुरूप आपका टांसफर होता है तो आपको जाना पड़ सकता है साल के मद्द से नौकडी की चार अपने वालों के लिए युवाओं को सफलता अवश्य मिलेगी साथी जो लोग नौकडी बदलना चाहते हैं उनके लिए भी नए अफसर आएंगे कारोबारियों के लिए समय अनकूल रहेगा बैपार वेवसाय में प्रती होगी और आप आर्थिक स्थर पर मजबूत होंगे आर्थिक स्थिति इस साल आपकी नीमित आई बरकरार रहेगी अचानक लाब मिलने की उमीद पूरी हो सकती है आप में साहस का स्थर अधिक रहेगा आप आंधनी के नए सोस्तर पैदा करने का प्रियास करेंगे जिसमें सफलता भी मिलेगी हाला कि आपको अपने खर्चों पर नियंतर रखना होगा साल के मद्दे में नौकरी पेशा लोगों को उनके परिश्रम का फल पुर्साहन राशी या वेतन ब्रद्धी के रूप में मिल सकता है आपका कहीं रुका पैसा मिल सकता है जोखीं भरे कारियों में धन का निवेश करने से बचें किसी को पैसे उधार देने से भी बचें वरना नुक्सान हो सकता है दिर के काणी निवेश के लिए यह समय उत्तन चल रहा है साल अंत तक आपके लिए लाग धायक सीथ होगा विद्धार्थियों के लिए यह साल विद्धार्थी वर के लिए सहजिता का होगा और परिच्छा का फोविया भी नहीं सताएगा इस अवधी में प्रतियोगी छात्रों की पढ़ाई में एक आगरता बरकरार रहेगी आपकी याद दाश अच्ची होने से आप कठिन से कठिन विशों को बड़ी असानी से समझने में सफल होंगे पढ़ने लिखने में रुच्ची बढ़ेगी एवं आप अभ्याज के लिए अथिक समय निकाल पाएंगे उच शिक्षा तता रिसर्च से जुड़े जात्रों को अपनी मेहनत के अनुसार अच्छे परणाम प्राप्थ होंगे जो बिधारती उच शिक्षा इंजिनिरिंग या मेडिकल छेतर से जुड़े हैं उन्हें परश्रम पूर तियारी करना होगे सरकारी नौकरी वाली परिक्षाओं में सफलता पाने का योग है यदि परत्योगी परिच्छाओं का परणाम आने वाला है तो उमीद से अच्छे परणाम हो सकते हैं परवारिक जीवन इस राशी के जात्कों को परवार्वा इष्ट मित्रों से प्रतेक कारे में सयोग मिलेगा घरेलू कार में खर्च होंगे आप संतान की ओर से आर्थिक लाप मिलने की उमीद कर सकते हैं बच्चों को नई नौकरी त्यादी मिलने से घर में आर्थिक सयाता प्राप्त होकर प्रसंता का वाता बरण रहेगा वहाल लेने की स्थिती में बन रही है मित्रों के सयोग से आपके कारपूर होंगे मेमान का अगमन हो सकता है जिससे आपके खर्चों में ब्रद्धी की संभावना है घर परवाल में मांगली या धार्मिक कारिकरम का यूजन हो सकता है दार्मिक जात्रा भी हो सकती है दापत्य जीवन में बधुर्ता बढ़ेगी भाई बहनों और मित्रों के साथ आपके संबन पहले से अधिक बेतर होंगे मतापिता का सयोग भी आपको बरपूर मिलेगा कैसर हैगा स्वास्त इस वर्ष आप में चुस्ती फूर्ती बनी रहेगी फिटनस के प्रती आपकी जागुरुता बढ़ेगी जो लोग लंबी बिमारी से बीडित हैं उनके स्वास्त में सुधार देखने को मिलेगा मानसिक सुक शान्ती के लिए कुछ समय बाहर की यात्रा कर सकते हैं जिससे की मन हलका होकर प्रसंता बरकरार रहे इस पर शापको अपने अंदर नई शक्ती का अनुबब होगा आप मानसिक शान्ती के लिए अध्यात्मी कारियों में रुची ले सकते हैं किसी भी कार में जल्द बाजी से दूर रहना ही बहतर होगा जन्वरी मानसिक सुख शान्ती बर्ष 2017 संपुर भविश्यफण जन्वरी मानसिक सुख शान्ती का वातबर्ण रहेगा परवारिक मामलों में थोड़ी जद्दो जहत करना पड़ेगी खर्च आइसी अधिक रहेगा बैपार बैवसाय में परिश्रम दारही लाव मिलेगा संतान पक्च के मामलों में ध्यान रखकर चलना होगा शत्रू परास्त होंगे फरवरी नौकरी पेचाओं के लिए समय सुखध होकर लाव दाही रहेगा दरम करम में आस्था के साथ खरच भी होगा बैपार बैवसाय में प्रगती पाएंगे शत्रू पक्च पर परवाव बरकरार रहेगा दापत जीवन में अनकूल इस्तती रहेगी भागयो नती में ब्रत्ती होगी मार्च वाक चातु से आप अपने कारे में सकलता पाएंगे संतान पक्च से प्रशंता रहेगी उनर अंजर के साथुनों में ब्रत्ती होगी विद्धार्ती बर के लिए समय उत्तम रहेगा वायनादी सुक मिलेगा मात्र पक्च से चिंता दूर होगी मगान भूमी से लाब होगा अप्रेल राजनीती से जुड़े व्यक्तियों के लिए समय सुखद रहेगा वैपार वैविसाय से जुड़े लोग लावामिन्त होंगे अधिकारी वर्भी प्रसंता मैसूस करेंगे पिता का सयोग मिलेगा सत्रू परास्त होंगे अर्थिक मामलों में साफधनी रखना होगी संतान पक्ष से लाब मै रुके धन की समस्या हलोगी कुटंबियों का सयोग मिलेगा अर्थिक प्रियासों में सपल होंगे सत्रू पक्ष प्रवाव हीन होंगे प्रवारिक मामलों में समय सुकद रहेगा दापत समंधित समस्था रह सकती है मैं रुके जन की समस्था हलोगी कटुम्बियों का सयोग मिलेगा आर्थिक प्रियासों में सबलोंगे सत्रू पक्ष प्रवा हीरोंगे प्रवारिक मामलों में समय सुखद रहेगा दापत समंधित समस्था रह सकती है स्वास्त का ध्यान रखें। अर्थिक मामलों में अनुकूल इस्तिती पाएंगे, धरम करम में आस्था बढ़ेगी, प्रवारिक सयोग मिलेगा, पहारी समंदों में सुधार आएगा, जगस्त आये से अधिक बैव होगा, स्वास का ध्यान रखना होगा, संतान पक्च के मामलों में साध्धनी रखे, नौ सितंबर, सब रतनों से आप धन समंदित मामलों में अनुकूल इस्तिती पाएंगे, बैपार बैवसाई में अनुकूल इस्तिती पाएंगे, नौकरी पेशाओं के लिए सुखद वाताबरन रहेगा, शत्रू पक्च पर शांती निती से लाव रहेगा, भागो नती में ब्र प्रवाव हीन होंगे, कच की समस्या आलोगी, परवारिक्स मामलों में सुखद इस्टिती का वातावरण रहेगा, नौकरी पेशा व्यक्तियों के लिए समय उत्तम रहेगा, भाईयों का सियोग लेकर चलेगा. दिसंबर आर्थिक मामलों में आ रही, परशनिया दूर होकर लाव मिलेगा, नौकरी पेशाओं के लिए समय सियोग वादी रहेगा, मान्सिक सुख शांती का बातावरण बना रहेगा, स्वास उत्तम रहेगा, जीवन साती के मामलों में साथधानी रखनी होगी, वर्ष में बुरे परवाव से बचने के लिए उपाए, सफेद काये को अपने हाथों से चारा दान करें, शिव्जी जी का नीमित पूजन करें, शनीवार के दिन तला हुआ खात पदात करीबों को दान करें, शुकरवार के दिन गरीब कन्याओं में खीर वा सफेद मिठाई बातें, मेरे चालर को सब्सक्राइब जरू करें